केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने इक्कीस जुलाई 2024 को राष्ट्रीय प्रशिक्षुता और प्रशिक्षण योजना NATS 2.0 पोर्टल लॉन्च किया, जिसमें IT, विनिर्माण और ऑटोमोबाइल जैसे क्षेत्रों में प्रशिक्षुओं को प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण डीबीटी के माध्यम से आर सौ करोड़ का वजीफा वितरित किया गया। NATS 2.0 का उद्देश्य प्रशिक्षुता को लोकतांत्रिक बनाना, कौशल अंतर को पाटना और प्रशिक्षुता रिक्तियों और अनुबंधों के पंजीकरण और प्रबंधन की सुविधा प्रदान करके युवाओं को भविष्य के लिए तैयार करना है।